हेलो दोस्तों, और स्वागत है आपका TotalPrep UPSC चैनल में, जिसमें राइट now आप देख रहे हैं आज की सारी Current affairs का Rapid RoundUp। तो दोस्तों हम आगे बढ़ें इसके पहले प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कि आपको क्या पसंद आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, सब्सक्राइबर बढ़ते रहेंगे तभी मुझे और मोटिवेशन मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोज़ आप लोगों के लिए यहाँ पर बनाने के लिए। रोज़ मैं आपके लिए एक से एक Current affairs की वीडियो लेके आऊँगा, कंपाइलेशन लेके आऊँगा, विजन आईएएस की magazines, vision PT 365 के कंपाइलेशन और सब पे हाई पावर एमसीक्यूज़ लेके आऊँगा। जो एमसीक्यूज़ मैं आपको यहाँ दे रहा हूँ आप देखेंगे ज़रूर उन्हीं में से Current affairs से रिलेटेड आपको एमसीक्यूज़ UPSC प्री के पेपर में देखने को मिलेंगे। चलिए और ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए हम चलते हैं आज के एमसीक्यूज़ पर। पहला एमसीक्यू है, देखिए, RBI has launched regulatory sandbox for companies with a minimum net worth of A twenty lakhs, B twenty five lakhs, C thirty lakhs और no such limit. Regulatory sandbox क्या होता है और क्यों ये सवाल उठ रहा है, ये हम हमारे वीडियो में देखेंगे। The snow leopard conservation centre is being developed in which state? A J and K, B Meghalaya, C Sikkim और डी उत्तराखंड। ठीक है, Y S R Cheyutha scheme aims to support A women between forty five to sixty years of age, B women of self help groups, C women who have been left by their husbands और डी विडोज। ठीक है, तो देख लीजिए हम लोग यहाँ पर हमने ये चारों क्वेश्चन देख लिए क्या? ठीक है, आज तीन ही क्वेश्चन है। ठीक है, इसके आंसर्स आपको वीडियो के एंड में मिलेंगे। चलिए हम आज की पहली न्यूज़ पे चलते हैं। RBI launches innovation hub for financial inclusion. देखिए 6 अगस्त 2020 को आरबीआई ने इनोवेशन हब लॉन्च किया है कि जिसके जरिए आइडिएशन और इंक्यूबेशन किया जाएगा नई कैपेबिलिटीज़ का, जो कि फाइनेंशियल इंक्लूजन को देश में बढ़ाने के लिए लेवरेज किया जा सकता है। अबाउट इनोवेशन हब हम बात करते हैं। हब लॉन्च किया जा रहा है स्टार्टअप को देश में प्रमोट करने के लिए और it will help in ideation and incubation of new capabilities. ये क्या करेगा, हेल्प करेगा फाइनेंशियल इंक्लूजन को देश में बढ़ाएगा और एफिशिएंट बैंकिंग सर्विसेज को प्रमोट करेगा। बेसिकली बैंकिंग के सेक्टर में और फाइनेंशियल सर्विसेज के सेक्टर में थोड़े नए नए रिसर्च किए जाएँगे इस तरह से कि उसमें कुछ नए नए आइडियाज़ लेके आए, जैसे out of the box thinking कुछ डेवलप हो, क्योंकि आपको पता है स्टार्टअप इकोसिस्टम में अगर कोई भी चीज़ डेवलप की जाती है तो उससे नए नए आइडियाज़ डेवलप होते हैं ना, जो कि एकदम नॉर्मल आपके ब्यूरोक्रेटिक सेटअप में आरबीआई के अंदर, सरकारी दफ्तर के अंदर बैठ के लोगों को वो आइडियाज़ नहीं आएँगे जो कि कोई स्टार्टअप लेके आ सकता है। तो उसी को डेवलप करने के लिए यहाँ पर एक जो है इनोवेशन हब आरबीआई ने लॉन्च करने की डिसीजन, फैसला लिया है, उन्होंने अनाउंस किया है। ठीक है, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स जो हमने एमसीक्यू में देखा था, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स क्या होता है? Refers to live testing of new products and services in a controlled regulatory environment. ठीक है, नया प्रोडक्ट और सर्विस जो है उसको लाइवली लाइव टेस्ट किया जाता है। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कि आपको इस तरह के नियमों को मान के चलना पड़ेगा वगैरह वगैरह, उसमें आपको ढील दी जाएगी किसी पर्टिकुलर एरिया के लिए। ठीक है, वहाँ पर आप अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं, फिर देखा जाएगा, टेस्टिंग किया जाएगा। यहाँ पर फाइनेंशियल टेस्टिंग की बात हो रही है कि आपका ये प्रोडक्ट जो है वो कैसे काम कर रहा है। ठीक है, मान लीजिए अगर किसी को नया बैंक खोलने के लिए आपको इतने कुछ करोड़ की कैपिटल उनकी रिक्वायरमेंट है, या आप समझिए कि एक बैंक के अंदर ये फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, इस तरह के नियम हैं। पर अगर कोई स्टार्टअप ऐसे आइडियाज़ लेके आता है कि मान लीजिए मैं बैंक ना चलाऊं, मैं सिर्फ पैसा जमा करूँ और विड्रॉ करूँ, इस टाइप की स्कीम लेके आऊँ, मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, तो ऐसा तो इसको अलाउ नहीं किया जा सकता देश में, लेकिन कुछ समय के लिए किसी पर्टिकुलर एरिया में आरबीआई इसको एक रेगुलेटरी सैंडबॉक्स के तहत अलाउ कर सकता है, जिसमें कि फिर देखेंगे कि ये कैसे काम कर रहा है, है ना, तो उसकी टेस्टिंग हो जाएगी। देखिए नॉर्म्स क्या होंगे, आरबीआई will launch sandbox, जो एंटिटीज इनका मिनिमम नेटवर्थ 25 लाख का होगा, कम से कम ऐसी कंपनियां होनी चाहिए रजिस्टर्ड इन द कंट्री और banks licence to operate in India, ऐसे जो कंपनियां हैं उन्हीं को इस तरह के सैंडबॉक्स में जाके पार्टिसिपेट करने का अलाउ किया जाएगा। नीति आयोग के, के मुताबिक एक ट्रिलियन यूएस डॉलर जो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज जो हैं वो डिजिटली डिसबर्स कर दिए जाएंगे बाय 2029। इंडिया जो है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग फिनटेक मार्केट है वर्ल्ड में। फिनटेक मतलब फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। इंडिया का फिनटेक इकोसिस्टम जो है छः billion US dollar investment globally 2014 से अट्रैक्ट कर रहा है। तो ये फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ का जो इकोसिस्टम है, ये आरबीआई का जो नॉर्मल बैंक, हमारे सरकारी और प्राइवेट बैंक होते हैं, वो देखिए कैसे, ब्रिक एंड मोर्टार जो बैंक होते हैं वो कैसे ऑपरेट करते हैं, और ये जो फिनटेक कंपनीज़ का जो इन्वायरमेंट है, जो इकोसिस्टम है, वो कितना एडवांस्ड है, कितना यूज़र फ्रेंडली है, उसके अंदर कितनी एक्साइटिंग पोटेंशियल है, तो उनको कैसे हम पब्लिक तक लेके आ सकें, इसके लिए आरबीआई उनको एक तरह से इंक्लूड कर रहा है, है ना। फिनटेक कंपनीज जो है टेक्नोलॉजी को लेवरेज करती हैं पेमेंट क्राउड फंडिंग के लिए। क्राउड फंडिंग मतलब आपने एक आइडिया बताया और पब्लिक को बोला आप थोड़े थोड़े पैसे दीजिए अगर आपको इस आइडिया में बिलीफ है तो। लोगों ने मान लीजिए बीस बीस डॉलर करके दिया, गो फंड मी करके ऐसा एक गो, गो फंड मी डॉट ऑर्ग या डॉट कॉम ऐसा करके वेबसाइट है, तो दुनिया भर में कोई ऐसे अगर कैंपेन होती है तो लोग गो फंड मी अपना लॉन्च करते हैं वहाँ पर पेज, कि इसमें लोग आकर बीस बीस डॉलर करके भी दे तो मेरा प्रोजेक्ट लॉन्च हो जाएगा। ठीक है, crowd funding, peer to peer lending, कि मुझे छोटा सा लोन चाहिए, मुझे किसी और ने दे दिया, ये सब रिसेंटली आरबीआई ने अलाउ भी किया है। इसके पहले आरबीआई ने खुद भी अलाउ नहीं किया हुआ था, पर इस तरह के फिनटेक में इस तरह की सर्विसेज देने के लिए कंपनीज हैं। To protect consumers and safeguard their interest there is a need to regulate and supervise fintech firms also. ठीक है, तो फिनटेक फर्म्स जो हैं उनको रेगुलेट भी करना है और इसको एक तरह से इनकरेज भी करना है, ऐसा नहीं कि डिस्करेज करना है। तो keep up the competition in the world ऐसा लिखा है, दुनिया में कॉम्पिटिशन बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है, कंज्यूमर के लिए वही अच्छा होता है। तो ये थी ये न्यूज़। अगर न्यूज़ देखिए, स्नो लेपर्ड की बात करते हैं। स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर बनाया जा रहा है पहला इंडिया का उत्तराखंड में। ये एक जॉइंट कोलैबोरेशन है उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के बीच में, है ना। इसकी हाईलाइट क्या है देखिए कि मेन एम तो जाहिर बात है कि to conserve and restore Himalayan ecosystems. ये it also aims to conserve elusive snow leopard. Snow leopard जो है एल्यूसिव है, आसानी से पकड़ में नहीं आते हैं, छुपे रहते हैं। और इस, इस ये और इस तरह की दूसरी इंडेंजर्ड हिमालयन स्पीशीज़ को कंजर्वेशन करने का यहाँ पे प्रयास किया जाएगा। कंसर्न क्या है कि पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट और उत्तरकाशी, उत्तराखंड के जो दो जिले हैं वहाँ रिसेंटली काफ़ी स्नो लेपर्ड देखे गए हैं, लेकिन एक्चुअल फिगर इनका हम नहीं जानते हैं। अभी तक स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया कि छियासी स्नो लेपर्ड उनके पास हैं, ऐसा उनका मानना है। लेकिन there is a need to identify areas जहाँ पर कि स्नो लेपर्ड को स्पॉट किया जा रहा है। ये अचीव किया जा सकता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मदद से और लोकल लोगों के कोऑपरेशन से। ठीक है, इससे क्या होगा, ये जो इनका कंजर्वेशन सेंटर सेटअप किया जा रहा है, इससे विंटर टूरिज्म भी स्टेट में बढ़ेगा, है ना। ठंड में कई बार लोग बर्फ़ का आनंद लेने के लिए शिमला जाते हैं मान लीजिए, तो लोग यहाँ पर भी स्नो लेपर्ड वगैरह देखने के लिए अब जाया करेंगे, तो इससे उनके विंटर टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। साथ ही साथ क्या होगा कि ये it is also the process of developing six city forest. तो ये र-, उत्तराखंड जो है छः शहरों के अंदर छः सिटी फॉरेस्ट भी डेवलप करने के प्रोसेस में है। ये this is to be achieved in city forest in Kumaon region, four in hilly districts and two in plains. ठीक है, कुमाऊं में छः सिटी फॉरेस्ट भी डेवलप कर रहे हैं। देखिए वहाँ के इकोसिस्टम एनवायरनमेंट के लिए वहाँ की सरकार काफ़ी प्रतिबद्ध लग रही है। बात करेंगे स्नो लेपर्ड की, तो इंडिया में पहला national protocol on snow leopard population assessment, ये इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे तेईस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था। बहुत कम चांस है, पर फिर भी कोई पूछ सकता है कि स्नो लेपर्ड डे कब मनाया जाता है, तो तेईस अक्टूबर आप याद कर लीजिए। ठीक है, तो इनका सर्वे किया गया था, अ, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, जे एंड के, सिक्किम, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश में। इस ये लॉन्च था इसी, इसी this also mark the inaugural of fourth steering committee meeting of G SLEAP programme. G SLEP, G SLEP क्या है? G SLEP is global snow leopard and ecosystem protection programme. ठीक है, तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल अलायंस है बारह स्नो लेपर्ड रेंज कंट्रीज का, इनका नाम आपको याद करना पड़ेगा। यह है China, Bhutan, Nepal, Mongolia, India, Pakistan, Russia, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan और अफगानिस्तान। कैसे आप याद रखेंगे? देखिए, एक तो इंडिया और उसके नेबर्स है ना, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, ऊपर चाइना, मंगोलिया, रशिया, ठीक है, उसके बाद central Asian countries, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan और पाकिस्तान के आगे अफगानिस्तान। तो ऐसे आप याद रखिए, इंडिया और उसके नेबरिंग जो है इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भूटान, नेपाल, फिर चाइना, मंगोलिया, रशिया, फिर उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ये आपके सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं। इनको आप याद रखिए, ये global snow leopard and ecosystem protection programme के ये मेंबर्स हैं। ये प्रोग्राम जो है ये अवेयरनेस और अंडरस्टैंडिंग, अ, स्नो लेपर्ड के जो एक इकोसिस्टम में क्या वैल्यू है इसके लिए काम करता है। ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के द्वारा इसका मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया था। जाहिर बात है वही लोग करेंगे। ठीक है, अब देखिए स्नो लेपर्ड जो है इंडिया में, फ-, अ, in India contributes to five percent of the global snow leopard region. India में जो स्नो लेपर्ड का रीजन है वो दुनिया के स्नो लेपर्ड रीजन का पाँच परसेंट है। बहुत ज़्यादा तो नहीं है देखिए, फिर भी मेरे ख्याल से पाँच परसेंट, अ, एक सिग्निफिकेंट नंबर है। आई यू सी एन लिस्ट में उनको वल्नरेबल करार दिया गया है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, Indian wild life protection act के शेड्यूल वन में उनको इंक्लूड किया गया है। शेड्यूल वन, शेड्यूल टू में कौन-कौन से अलग-अलग जानवरों को इंक्लूड किया जाता है ये आपको ज़रूर पढ़ के रख लेना चाहिए, है ना। इको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में देखिए चीज़ें बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर आपको पता नहीं है तो आप वहाँ इंटेलिजेंट गेस भी नहीं मार पाएंगे एग्जाम में। तो एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी आपको बढ़िया से पढ़ के रखना चाहिए। मुझे एक फीलिंग है कि इस साल काफ़ी क्वेश्चन एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से आने वाले हैं। बाकी तो आप UPSC में बता नहीं सकते कब किस साल कौन से एरिया को प्रोमिनेंस दे दी जाए। ये तो बहुत ही ज़्यादा स्टैंडर्ड एक एरिया है, अ, कि इसकी जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड लॉज हैं इंडिया में, biosphere, uh, wild life park, national park वगैरह क्या-क्या होते हैं, ये सब आपको वही, अ, शंकर आई ए एस की बुक से बिल्कुल पढ़ के रखना चाहिए। Conservation efforts in India, India जो है उसने प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड लॉन्च किया है। इंक्लूसिव अप्रोच को, अ, प्रमोट करने के लिए, जिससे कि लोकल कम्युनिटीज़ को भी इंक्लूड किया जाए। कहीं भी कंजर्वेशन वही सक्सेसफुल होगा जहां लोकल कम्युनिटीज़ को इंक्लूड किया जाएगा। देखिए, ठीक है, कोई भी गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट जानवरों को बचाने के लिए, एनवायरनमेंट को बचाने के लिए उतना ऑन the ground आदमी नहीं डिप्लॉय कर सकता है जितना अगर जो ऑलरेडी वहाँ रह रहे हैं वो एक तरह से गवर्नमेंट के एजेंट के तौर पर अगर काम करने लगे, उनको अगर कन्विंस कर दिया गया कि आपका हित इसमें है कि ये यहाँ की इकोलॉजी और एनवायरमेंटल डाइवर्सिटी को आप बचा के रखें, वो अगर कन्विंस हो गए तो वो अपनी डेली लाइफ का इसको हिस्सा बना लेंगे। बहुत सारे इसके ज्वलंत एग्जाम्पल भी हैं, आप जैसे न्यूज़ पढ़ते चले जाएंगे आपको इस तरह के एग्जाम्पल मिलते चले जाएंगे। ठीक है, फिर आप देखिए सिक्योर हिमालय एक, एक और ऐसा प्रोजेक्ट है भारत सरकार का जो कि स्नो लेपर्ड को कंजर्व करने के लिए चलाया जा रहा है। ये global environmental facility United Nations Development Programme UNDP इसको कंडक्ट कर रहा है। ठीक है, ये आपको याद रखना चाहिए। ये चार स्टेट्स में कंडक्ट किया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश, जे एंड के, सिक्किम और उत्तराखंड। ये जो पहाड़ के रीजन है वहाँ पर स्नो लेपर्ड मिलते हैं, वहीं पर ये प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है। देखिए अब हम आ जाते हैं अगली न्यूज़ पर, वाई एस आर चेयुथा स्कीम। ठीक है, चेयुथा स्कीम जो है आप इसको चाची स्कीम के नाम से याद रख सकते हैं। जिन लोग तेलुगु नहीं जानते तो ये चाची की उम्र की जो लेडीज़ हैं उनके लिए है। पैंतालीस से साठ साल की जो लेडीज़ हैं उनको पचहत्तर हज़ार साल का पचहत्तर हज़ार रुपया बेनिफिट दिया जाएगा। ठीक है, तो ये पेंशन एक तरह से उनको दी जाएगी। ये चार इक्वल इंस्टॉलमेंट अठारह हज़ार सात सौ पचास अठारह हज़ार सात सौ पचास पर ईयर दिया जाएगा उनको। ठीक है, चार साल में पचहत्तर हज़ार रुपये दिए जाएंगे। The amounts are to be transfer to the bank accounts of the beneficiaries. State government ने इसके लिए पैंतालीस सौ करोड़ रुपया इंप्लीमेंट किया गया है। बेसिकली इनको अभी जो है शायद लॉकडाउन वगैरह की वजह से एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पा रहा है, तो जो है ये काफ़ी ज़्यादा उससे अफेक्टेड है। तो साल का अठारह हज़ार सात सौ पचास करके चार साल तक इन्हें दिया जाएगा। ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ने चार हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये इसके लिए एलोकेट कर दिया है। एक और स्कीम लॉन्च करेंगे, वाई एस आर आसरा स्कीम। ठीक है, आसरा स्कीम यानी आसरा आप समझ रहे हैं पनाह देना, किसी को शरण देना। तो जो नब्बे लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप की औरतें हैं उनको छः हज़ार सात सौ करोड़ रुपया एक साल में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। State government of Andhra Pradesh ने recently financial assistance of Y S R Cheyutha को एक्सटेंड किया है to those availing social security pension under the Y S R pension Kanuka. तो वाई एस आर चेयुथा स्कीम के तहत जो पेंशन मिल रही थी वो Y S R pension Kanuka scheme के तहत जो लोग हैं उनको भी अब दी जाएगी। तो 8.21 lakh women from S C S T backward community and minority communities की औरतों को इसका बेनिफिट मिलेगा। यानी देखिए Y Y S R pension Kanuka इस कम्युनिटी की औरतों को दिया जाता था। ठीक है, ये देखिए तीन स्कीम्स की यहाँ पर बात हो गई, इसमें अलग अलग बेनिफिशियरीज हैं, ये आपको याद रखना चाहिए, आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है। वाई एस आर रेड्डी जो हैं उनकी जो गवर्नमेंट है उसने बहुत सारे वेलफेयर स्कीम्स इस साल लॉन्च किए हैं। ठीक है, तो आप वाई एस आर वेलफेयर स्कीम्स करके आप गूगल सर्च करके जितने निकले उसकी एक लिस्ट बना के रख लीजिए। एक क्वेश्चन ज़रूर वाई एस आर रेड्डी की किसी न किसी वेलफेयर स्कीम पे आपसे पूछा जाएगा। जनरली वेलफेयर स्कीम में कितना अमाउंट दिया जा रहा है, which of the following is true करके एक टफ क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा, है ना। तो स्कीम के जो चार पांच मेन पॉइंट्स होते हैं, कौन बेनिफिशियरीज हैं, किस लिए उनको दिया जा रहा है, कितना अमाउंट दिया जा रहा है, चार साल में दिया जाएगा, किसको एक्सक्लूड किया जा रहा है, किसको इंक्लूड किया जा रहा है, ये पॉइंट्स आप याद रखिए, ये आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, इस फैसले के साथ उन्होंने कुछ और भी फैसले लिए हैं। ठीक है, वो एक स्टेट सैंड कॉरपोरेशन बनाया जा रहा है। फिर AP Rayalaseema drought mitigation project development corporation भी अप्रूव किया गया है। रायलसीमा एरिया जो है आंध्र प्रदेश का, वहाँ पर अकाल की समस्या या कम उपज की समस्या है, तो वहाँ पर ड्रॉट मिटिगेशन के लिए कुछ कदम उठाए जाएंगे, जिसके लिए एक प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन उन्होंने अब स्थापित कर दिया है। सैंड कॉरपोरेशन क्या करेगा? देखिए sand mining, illegal sand mining एक बहुत बड़ा कंसर्न है। आप अगर लोकल न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं तो अक्सर आप उसमें देखेंगे कि उससे रिलेटेड खबरें आती रहती है। नदी के किनारे, पहाड़ी के कहीं साइड में लोग इलीगल सैंड माइनिंग करते हैं, ठीक है, जिससे इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी को डैमेज होगा, उसके नॉर्म्स तो फॉलो किए नहीं जाएंगे। ये सैंड माफिया बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं पावरफुल होता है। कई बार गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स उनको रोकने पहुँचते हैं, वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पर हमला कर देते हैं, इतने ज़्यादा पावरफुल होते हैं। तो एक बाकायदा इस इशू को मॉनिटर करने के लिए जो है एक सैंड स्टेट सैंड कॉरपोरेशन उन्होंने बनाया है। अब AP Rayalaseema drought mitigation project development corporation जो है ये चालीस हज़ार करोड़ रुपए के बजट के लिए किया, बजट लेके किया गया है और रायलसीमा रीजन में इरिगेशन प्रोजेक्ट ये चलाएंगे। फिर एक fish feed quality control act भी बनाया है, ये अपने अपनी तरह का एक पहला एक्ट है। देखिए ये सारे जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ ये सब अपने आप में एक एक एमसीक्यू बन सकते हैं। Fish feed quality control act किसने बनाया है? मछलियों को चारा जो दिया जाता है उसकी क्वालिटी भी एक मिनिमम स्टैंडर्ड की होगी, ऐसा कानून आंध्र प्रदेश के वाई एस आर रेड्डी गवर्नमेंट ने बनाया है, ठीक है। तो एक्वाकल्चर फीड को जो क्वालिटी है उसका मॉनिटर किया जाएगा, ये आपको याद रखना है कि कौन सी सरकार ने किया है, ठीक है। उसके लिए 40 फीड एनालिसिस लैब स्टेट में इस्टेब्लिश किए जाएंगे। जो मछलियों को जो चारा दिया जा रहा है उसको टेस्ट करेंगे। जो एक्वाकल्चर जो है उसको सेफगार्ड करने के लिए किया जा रहा है, क्योंकि मछली मत्स्य पालन में देखिए 60% एक्सपेंडिचर जो है वो मछली के चारे में ही चले जाता है, तो वो चारे की क्वालिटी तो अच्छी होनी चाहिए, कोई किसी को बेवकूफ़ ना बना दे मछली के चारे में, है ना। तो इसके लिए उसको उसकी क्वालिटी को टेस्ट किया जाएगा। कैबिनेट ने 5 crore cattle grazing training centre में इन इन्वेस्ट करने के लिए अप्रूव किया है, जो कि अनंतपुर और कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में बनाए जाएंगे। ये भी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है, ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ जाएगा। कैटल ग्रेजिंग ट्रेनिंग सेंटर कहाँ सेटअप किए जा रहे हैं, तो आपको बताना है अनंतपुर और कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में सेटअप किए जा रहे हैं। देखिए अगली न्यूज़ पे आते हैं। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी जो है आज आरबीआई ने अनाउंस की है, उन्होंने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को सेम रखा है, चेंज नहीं किया है, ठीक है। रेपो रेट 4% है, रिवर्स रेपो रेट 3.35% है, ठीक है। रेपो रेट क्या होता है? उस रेट पे जिस रेट पे बैंकों को आरबीआई लोन देती है, और रिवर्स रेपो रेट वो रेट है जिस रेट पे बैंक का पैसा आरबीआई रखती है तो बैंकों को इंटरेस्ट देती है, है ना। आपको अगर याद रखने में दिक्कत हो तो रिवर्स यानी उल्टा होता है, तो उल्टा मामला है कि आरबीआई बैंकों से पैसा ले, है ना। आइडियली आरबीआई को बैंकों को पैसा देना चाहिए, अगर आरबीआई बैंकों से पैसा ले रही है तो ये तो उल्टा मामला हो गया, तो रिवर्स रेपो रेट उस उल्टे मामले पर ही चार्ज किया जाता है, ठीक है। तो मेंबर्स ने है, the members of the monetary policy committee they have decided to provide rupees ten thousand crore additional liquidity facility to National Housing Bank और नाबार्ड, नाबार्ड को और नेशनल हाउसिंग बैंक को 10,000 करोड़ रुपया एडिशनल लिक्विडिटी उन्होंने दिया है और ज़्यादा पैसा उनको खर्च करने के लिए दिया है।
नाबार्ड तो जो है देखिए रूरल एरिया में जो बैंक हैं और जो आपके कोऑपरेटिव बैंक हैं, ग्रामीण बैंक हैं, उन लोगों को पैसा लिक्विडिटी अपना ट्रांसफ़र कर देगा और एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट्स को स्पॉन्सर करेगा उसके ज़रिए। और नेशनल हाउसिंग बैंक जो है उसके ज़रिए जाहिर बात है अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स उसमें आ, किए जाएंगे। फिर कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट हाउस होल्ड्स पे कम हो तो loans against gold have been enhanced to 90% of the value as against the current 75। अभी तक का नियम था कि अगर आप सोना गिरवी रखते हैं तो उसके वैल्यू का 75% ही पैसा आपको मिलेगा, पर अब उसको 90% कर दिया गया है क्योंकि देश में लॉकडाउन की वजह से लोग फाइनेंशियल हार्डशिप से गुजर रहे हैं and as a last resort उनके पास जो सोना है अगर उसको गिरवी रख के उनको पैसा मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, उन्हें अपना एसेट बेचना भी नहीं पड़ रहा है और उस सोने के एवज़ में जो है वो अपना अपना दिनचर्या चला लेंगे, अपनी जीवन उनकी जीवन उनका चलता रहेगा या छोटा मोटा जो भी काम धंधा कर रहे हैं उसके लिए भी पैसा उनको मिल जाएगा। तो ये भी आरबीआई ने फैसला लिया है। फिर लेंडर्स जिन्होंने लोन दिए हैं वो इंडिविजुअल बोरोवर्स और कॉर्पोरेट का लोन रिस्ट्रक्चर कर सकेंगे अब, ठीक है। अब एमएसएमईज के मामले में क्या किया गया है, स्ट्रेस्ड एमएसएमई बोरोवर्स अभी अपना रिस्ट्रक्चर कर सकते हैं डेट अगर उनका अकाउंट स्टैंडर्ड करके क्लासीफाई किया गया है। पहले से एनपीए क्लासीफाइड नहीं था, अगर ये लॉकडाउन वाली सिचुएशन होने के पहले से ही अगर उन्होंने अपना इंस्टॉलमेंट देना बंद कर दिया था लोन का, तब तो उनके खिलाफ जो एक्शन होना है बैंक्रप्सी वगैरह का वो तो होगा ही, ठीक है। इंडियन बैंक्रप्सी कोड के तहत जो उन पर एक्शन होगा, उनका एसेट ले लिया जाएगा या किसी एसेट मैनेजमेंट कंपनी को दे दिया जाएगा या उनकी कंपनी का मैनेजमेंट उनके जो लेंडर्स है वो टेक ओवर कर लेंगे, वो किया जाएगा। लेकिन अगर उसके पहले उनका अकाउंट स्टैंडर्ड था, नॉर्मल था और अब इस लॉकडाउन की वजह से उन्हें दिक्कत हो रही है तो अपना डेट रिस्ट्रक्चर कर लेंगे। रिस्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, वैसे मान लीजिए कि जो पेमेंट का प्लान है उनका हर महीने जो ईएमआई देते हैं वो अब रीनेगोशिएट कर लेंगे। अब बैंक जैसे उनको अलाउ करे, अगर वो ऐसा कहते कि अभी छः महीना हम नहीं देंगे, सातवें महीने से हम देना चालू करेंगे, अगर बैंक भी राज़ी हो जाता है तो उनका डेट इस हिसाब से रिस्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है। इंडिया फिर आरबीआई ने इसके बाद आ, कुछ फॉलोइंग अनाउंसमेंट किए। इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो पहले हाफ में कॉन्ट्रैक्ट होगा, यानी इकोनॉमी ग्रो नहीं करेगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी। मॉनेटरी पॉलिसी ने रेपो रेट 115 बेसिस पॉइंट पिछले दो मीटिंग्स में कम कर दिया था, यानी 1.15%, एक सौ, एक सौ पंद्रह बेसिस पॉइंट मतलब 1.15% कम कर दिया गया था। इन टोटल जो पॉलिसी रेट है फरवरी 2019 से अभी तक में 250 बेसिस पॉइंट यानी 2.5% कम कर दिया गया है, ठीक है। इस साल जून तक में देखिए जो रिटेल इन्फ्लेशन था वो 6.09% था, इसमें food item, meat, cereal, fish, pulse ये सब भी शामिल है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या होती है? सरकार की वो कमेटी होती है जो मॉनेटरी पॉलिसी तय करती है। मॉनेटरी पॉलिसी के तहत bank rate, repo rate, reverse repo rate, cash reserve ratio ये सब सेट करती है। सब आपको, आप सबको पता होना चाहिए। रमेश सिंह की बुक के पीछे जो ग्लॉसरी ऑफ टर्म्स दिया हुआ है उसको आप एक बार पढ़ लेंगे। जनरली कोई भी UPSC के लिए बैठ रहा है अगर तो उसको ये सारे टर्म्स तो पता होने ही चाहिए, ठीक है। उसमें कोई नेगोशिएशन हो नहीं सकता। ये कभी भी सीधे एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है, कुछ घुमा फिरा के अगर एक दो सवाल ईजी वाले सवाल में आ गया पूछ भी दे सकता है तो वो घुमा फिरा के ही पूछेगा, लेकिन आपको ये टर्म्स सारे के सारे मालूम होने चाहिए, ठीक है। इस एमपीसी में छः मेंबर होते हैं, तीन आरबीआई के होते हैं, एक तो आरबीआई गवर्नर खुद होते हैं, दूसरे आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, तीसरा आरबीआई का एक, एक और ऑफिशियल होता है। आरबीआई गवर्नर इस, इस कमेटी के चेयरमैन होते हैं, ठीक है। बाकी जो तीन मेंबर हैं वो एक सर्च कम सिलेक्शन कमेटी के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, चार साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, उनको रीअपॉइंट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स जो मैंने आपको बताया, सर्च कम सिलेक्शन कमेटी, तीन जो नॉन, नॉन आरबीआई मेंबर्स हैं उनके बारे में, ये आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। फिर देखिए mobile R T P C R lab of India develop किया गया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, और ये द्वारा कर्नाटका में लॉन्च किया गया है। आई I S C तो बेंगलुरु में है तो वहीं लॉन्च किया जाएगा। ये मतलब बेसिकली क्या है, देखिए ये एक बस जैसी है, आप मोबाइल वैन देख पा रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पर, ये R T P C R test करेगी, है ना। इसमें real time polymerase chain reaction इसमें किया जाएगा। तो लैब जो है इसको mobile infection testing and reporting M I T R lab बनाया, ऐसा बताया गया। एग्जाम में आपसे पूछेगा कि कौन से इंस्टीट्यूट ने डेवलप किया है, ठीक है। आर टी पी सी आर क्या होता है, reverse transcription polymerase chain reaction, है ना। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करता है। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, D N A to R N A to protein. Reverse transcription मतलब अगर आप प्रोटीन से आर एन ए बना दें, प्रोटीन से आर एन ए बना दें तो आर एन ए वायरस तो आर एन ए ही होता है, तो आप पता, तो आप पकड़ लेंगे कि देखो इस प्रोटीन से ये आर एन ए यानी ये वाला वायरस बन रहा है, तो आप बोल देंगे हाँ ये कोरोना मौजूद है यहाँ पर, ठीक है। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन क्या होता है ये आपको पढ़ लेना चाहिए। एलिसा टेस्ट एच I we के लिए होता है, इसके लिए R T P C R test होता है और R A T rapid antigen test होता है, ठीक है। ये मैं कई बार मेरे वीडियोस में पहले भी बता चुका हूँ आपसे, ज़रूर इसी के बारे में एक क्वेश्चन आएगा इस बार। Test mainly measures the amount of a specific R N A, ठीक है, स्पेसिफिक आर एन ए को टेस्ट करता है। आर एन ए के को भी कॉम्प्लीमेंट्री डी एन ए में कन्वर्ट किया जाता है during the enzyme reverse transcriptase, ठीक है। रिवर्स ट्रांस-, ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है ये आप पढ़ के रख लीजिए। साइंस एंड टेक की जो भी आपकी बुक है या तो जीएस मैनुअल में साइंस एंड टेक का जो, आ, आ, वाला जो पोर्शन है उसमें का बायो वाला पोर्शन आपको एक बार सरसरी निगाह से पढ़ लीजिए। जनरली उसमें से जो भी क्वेश्चन आते हैं वो इतने ईजी लेवल के ही रहते हैं कि एक सरसरी निगाह से पढ़ लेने के बाद आपको बन जाएंगे, ठीक है। तो कोरोना टेस्टिंग के लिए इसको बनाया गया है। आर टी पी सी आर के बाद और जो मेथोडोलॉजीज हैं देखिए, आइसोथर्मल एम्प्लीफिकेशन एसेज, ठीक है, एक आइसोथर्मल, आइसोथर्मल यानी जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रखा जाता है। Nucleic acid amplification testing methodology, उसका जो न्यूक्लिक एसिड होता है सेल का उसको एम्पलीफाई किया जाएगा, यानी उसकी तादाद को बढ़ाया जाएगा जिसको कि हम मेजर कर सकें, तो उससे वायरस का जीनोम एम्पलीफाई होगा यानी तादाद में बढ़ेगा, ठीक है। तो ये फास्टर देन R T P C R है, इसमें रिपीटेड कूलिंग और हीटिंग साइकिल नहीं होती है। आर टी पी सी आर में बार बार कूल करो हीट करो इस तरह के साइकिल चलता है, और आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, तुरंत टेस्ट हो जाता है, ठीक है। फिर antigen testing, rapid antigen testing, RAT test जो मैंने आपको बताया, ये प्रोटीन को वायरल सर्फेसेस पर देखता है, ठीक है, अब सीधा प्रोटीन को ही टेस्ट कर लेता है।
सेरोलॉजी, सेरोलॉजी टेस्ट होता है, ब्लड टेस्ट में हम देखते हैं कि एंटीबॉडी बनी कि नहीं, आईजीएम और आईजीजी ये दो तरह के एंटीबॉडीज़ होती हैं, है ना। तो एंटीबॉडी बनी कि नहीं मतलब यानी कई लोगों को कोरोना होकर निकल भी चुका है, उनको पता नहीं होगा कि मुझे कोरोना हुआ था बीच में। 80% लोगों के साथ यही कहानी है, पर उनकी बॉडी में उसकी एंटीबॉडीज़ बिल्ड हो चुकी हैं अब, तो उनका ब्लड टेस्ट करने पर पता चल जाएगा कि एंटीबॉडीज़ आईजीजी और आईजीएम जो है इम्यूनोग्लोबुलिन का ये जो होते हैं ये मिल रहे हैं कि नहीं। अगर मिल रहे हैं यानी उनको हो चुका है, तो उससे पता चलता है कितना ज़्यादा समाज में, सोसाइटी में फैला हुआ है ये, ठीक है। और भी टेस्ट है rapid diagnostic test, ELISA test जो कि एड्स के लिए किया जाता है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे, फिर न्यूट्रलाइजेशन ऐसे और केमील्यूमिनिसेंट इम्यूनो एसे। केमील्यूमिनिसेंट से समझ में आ रहा है केमिकल डालेंगे और ल्यूमिनिसेंट यानी जगमगाएगा। तो जो पर्टिकुलर टाइप का प्रोटीन हम लोग खोज रहे हैं उसके लिए ऐसा केमिकल डालेंगे कि उस प्रोटीन से रिएक्ट करके वो जगमगाने लगेगा, है ना। तो हम लोग को पता चल जाएगा कि इसमें कोरोना का वायरस मौजूद है। अगली न्यूज़ पे आते हैं। जापान देखिए अब 75 साल हो गए एटॉमिक बॉम्ब अटैक के, इस वजह से इस पर क्वेश्चन आ सकता है। 75 साल हो गए तो ये एक सिग्निफिकेंट टाइम है। देखिए हिरोशिमा और नागासाकी पे बम गिराए गए थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंत में 6 अगस्त और 9 अगस्त को। 6 अगस्त को इनोला गे इस वॉर प्लेन का नाम था, उसने लिटिल बॉय छोटा बच्चा नाम का बॉम्ब गिराया था हिरोशिमा पे, उससे एक सौ चालीस हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार लोगों की डेथ हो गई। 3 दिन बाद 9 अगस्त को दूसरा बम गिराया गया फैट मैन, छोटा बच्चा मोटा आदमी, ये नाम याद रखिए, ये आपसे पूछा जा सकता है, और इनोला गे नाम भी याद रखिएगा, ठीक है। ये बॉम्ब गिराया गया नागासाकी में, जिसमें सिर्फ चालीस हज़ार लोगों की मौत हुई, ठीक है। जो इससे बच गए तो उनको कहा जाता है हिबाकुशा। हिबाकुशा लोग जो हैं वो एटॉमिक बॉम्ब के सर्वाइवर्स हैं, वो रेडिएशन वगैरह से बहुत सारी चीज़ों से पीड़ित हैं, बहुत सारी बीमारियां उनको होती हैं। जापान सरकार उनको बहुत सारी मेडिकल हेल्प और पेंशन इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करती है। अभी हम लोग रिसेंटली इस न्यूज़ देखे थे कि ब्लैक रेन, हिरोशिमा पे बॉम्ब गिरने के बाद एक ब्लैक रेन भी हुई थी, बारिश हुई थी जिसमें कि रेडिएशन मौजूद थी। कई लोग एटॉमिक बॉम्ब का शिकार नहीं हुए पर उस ब्लैक रेन का शिकार हो गए, ठीक है। तो उनको भी अब रिसेंटली जापान की कोर्ट ने कहा है कि हाँ ये भी रेडिएशन के विक्टिम है, उनको भी उस तरह की मदद दी जानी चाहिए जो हिबाकुशास को दी जा रही है, ठीक है। तो ब्लैक रेन वाली जो बात है, रेडियो एक्टिव बारिश वाली बात है, वो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर एटम बॉम्ब क्यों जापान पे यूएसए ने गिराया था, तो उनका कहना है कि जो है जापान की फोर्सेस ने ईस्ट इंडीज़ के ऑयल रिच एरियाज़ को कैप्चर कर लिया था वगैरह। देखिए वो बहुत समय से उन लोग एटम बॉम्ब को बना रहे थे, इस युद्ध में वो यूज़ उसको करते ही, ऐसे नहीं तो वैसे करते, उन्होंने यूज़ कर दिया, ठीक है। हिरोशिमा नागासाकी को, को, को ही क्यों टारगेट किया था, तो देखिए ना हिरोशिमा जो था उसमें बहुत ज़्यादा मिलिट्री का प्रोडक्शन होता था, वहाँ पे मिलिट्री का हेडक्वार्टर भी था, आर्मी हेडक्वार्टर भी था, और नागासाकी जो है जापान का one of the largest sea ports था, तटीय इलाका था, ठीक है। तो उनके पर्ल हार्बर पे हमला किया था अमेरिका के जापानीज़ ने, तो शायद एक तरह से उसका बदला भी उन्होंने लिया था।
ठीक है, अब देखिए क्यूबेक अग्रीमेंट, अग्रीमेंट उन्नीस सौ तिरालीस में यूएस और यूके के द्वारा किया गया था कि अपने न्यूक्लियर वेपन डेवलप करने के लिए उन्होंने रिसोर्सेज को एक दूसरे के साथ साझा किया था और मिल के बॉम्ब बनाते हैं, अपना अलग अलग बॉम्ब क्यों बनाएंगे। ठीक है, और उन्होंने ये भी डिसाइड किया था कि हम एक दूसरे के अगेंस्ट न्यूक्लियर वेपन कभी यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, फिर जापान पे बॉम्ब गिराने के पहले सोलह जुलाई को उन्होंने ट्रिनिटी साइट पे उसका टेस्टिंग किया था एटॉमिक बॉम्ब का, वो मैनहट्टन प्रोजेक्ट कहलाता है, जिसके तहत उन्होंने ये डेवलप किया था। मैं मैनहट्टन प्रोजेक्ट के बारे में बताया, देखिए ये एक आर एन डी प्रोग्राम था जो कि यूएसए, यूके और कनाडा ने मिलकर किया था। यूएसए ने लीड किया था और उन्होंने पहला न्यूक्लियर वेपन इसी प्रोजेक्ट के तहत डेवलप किया गया था। ठीक है, अब हम आंसर्स के तक आ चुके हैं। देखिए non RBI members of the monetary policy committee जो है are appointed by a search cum selection committee. समझ गए, सी जो ऑप्शन है are appointed by a search cum selection committee, जिन्होंने न्यूज़ सुना उन्होंने देख लिया कि यही उसका आंसर है। ठीक है, RBI has launch regulatory sandbox for companies with a minimum net worth of पच्चीस लाख। जिन्होंने, जिन्होंने न्यूज़ देखी उनको पता है ये आंसर भी। स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर कहाँ बिल्ड किया जा रहा है? उत्तराखंड में बिल्ड किया जा रहा है। ठीक है, और वाई एस आर चेयुथा स्कीम जो है वो पैंतालीस से साठ वर्ष की आयु की महिलाओं की तरफ टारगेट किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो जो कि मैंने अभी बात बताई सर्च कम सिलेक्शन कमेटी, वो ये दोबारा स्लाइड यहाँ पर आ गई है। ठीक है, तो थैंक यू गाइज, ये थी मेरी आज की Current Affairs की कवरेज। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा अप्रोच पसंद आया होगा। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अपने ग्रुप्स में शेयर करिए और भी लोगों को मेरे चैनल के बारे में बताइए, ताकि हम साथ में एक चैनल के तौर पर ग्रो कर सकें, इस साल के UPSC प्री को हम लोग साथ मिलकर क्लियर कर सकें। तो ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है जैसा मैंने आपको बताया वैसा आप करेंगे। थैंक यू एंड मिलते हैं कल।